रूड़की के रामपूर में नीजी संस्था द्वारा बनाय जा रहे सुलब सोचाले निर्मान के दोरान मजदूर की हाई टेंसन लाइट की चपेट में आ जाने से मौत हो गई लेकि हंस फाउंडेशन संस्था की लापरवाहि के चलते उनके बेटे की मत हुई है मरतक को बिना पोसमाटम के ही परिजनों के सुपेट में आ गया जिससे अस्पटाल ले जाया गया लेकिन डॉक्टरों ने उसे मरतक घोजित कर दिया मौके पर पहुंचे ठेकेदारों ने बिना पीम के मजदूर के सब को परीजोनों के सुबूर कर दिया 17 वर्षे आरिफ इकबालपूर का रहने वाला था अरिफ की मौत की खबर के बाद से ही घर में मातम का माहूल है क्राइम स्टोरी के लिए उत्रखन के रूड़की से नसीम मलिक की रिपो परीजिया और उसे कंड़ रगया और बहुत जबर्द कर रगया तो जहें यहां अफर तफरी हुई तो हम लोग घर से बाहर निकल कर आए तो देखते हैं बहुत बड़ा हुजूम था यहां था कि उस लड़के में सांस भी नहीं था लेकिन लड़के महल लेगे उसे लेकर होस्पिटल गए लेकिन वो जाते जाते हैं उसकी मुर्थिख हो देगी